हेलो दोस्तो न्यूज रिपोर्टर की मन्थली सालरी 15,000 से लेके 25,000 रुपए के बीच में होती है और वही न्यूज आंकर की सालरी 60,000 से लेके 25,000 रुपए महिना तक होती है जी हा दोस्तो आपको जानकर बहुती ज़्यादा हैरानी होगी कि सो बात की एक बात इस की न्यूज आंकर किशोर अजवानी जी की मन्थली सालरी 25,000,000 रुपए है इसी तरह से दोस्तो सुधिर सौधरी जो की है डियने के एंकर उनकी सालरी 23,000,000 रुपए पर मन्त है इसी तरह से दोस्तो रजत शर्मा जो की आपकी अदालत इस एपिसोड के एंकर है उनकी हर मह इने की salary 28 लाक रुपए है यानि की news anchor हर साल लगबग 3 करोड से लेके 5 करोड रुपए तक की salary ले सकते है आज सारे students अपने life के अंदर graduating complete करके एक अच्छा career set करना चाते है हम ऐसे कई सारे एसे students है जिनका सपना news reporter और anchor बनने का होता है तो दोस्तो आज के इस video के अंदर में आप सभी लोग को बताने वाला हूँ कि news reporter और anchor में क्या फरक होता है news reporter की salary कितनी होती है news reporter बनने के लिए आपको क्या education लेना पड़ता है और news reporter बनने के लिए आपको कौन सा course complete करना पड़ता है इन सारे topic के उपर आज मैं आपको इस video के अंदर बताने वाला हूँ तो चलो इस video की शुरुआत करते है दोस्तो news reporter का काम ये होता है कि वो गली महले शहर में घूम कर news को तयार करें और टीवी के अंदर उसको publish करें और वही दोस्तो news anchor का काम ये होता है कि उसको office में बेठना होता है और जो news उसको दी जा रही है उस news को कैमेरा के सामने खड़े होकर पढ़ना है और लोगों को सही तरीके से बताना है इसके साथ साथ दोस्तो news reporter और news anchor दोनों पर बहुती महत्वपुर्ने जिम्मेदरिस दी जाती है जिन जिम्मदारियों का पालन करने का ही company उनको पैसा देती है तो चलो दोस्तो जानते हैं कि news reporter बनने के लिए क्या education लेना पड़ता है तो दोस्तो news reporter बनने के लिए आपको किसी भी stream से बस एक graduation complete करना है अगर दोस्तो आप एक arts के student हो और आपने arts के अंदर 12 वी pass की है और 12 में अगर आपकी 50% से ज़्यादा marks आ चुके है तो आप bachelor of arts जनरलिजम का course complete कर लीजिए ये course तीन साल का होता है और आप किसी भी college के जरीए ये course complete कर सकते हो दोस्तो अगर आपने commerce के stream से अपने 12 वी pass की है तो आप bachelor of जनरलिजम एवा mass communication का course complete करके news reporter बन सकते हो same qualification है आपको 12 के अंदर 50% से ज़्यादा marks होने चाहिए ये course भी दोस्तो तीन साल का होता है ये course कर लेने के बाद आप news channel के अंदर news reporter, print media, editing इत्याधी पदों पर काम कर सकते हो अगर दोस्तो आपने science के stream से अपने 12 वी pass out कर ली है तो दोस्तो आप bachelor of science, animation and multimedia का course complete कर लीजिए ये course भी दोस्तो तीन साल का होता है और ये course करने के लिए आपको 12 वी के अंदर 50% से ज़्यादा marks से pass out होना है अगर दोस्तो आपने ये वीडियो बहुती ज़्यादा late देखा है यानि आपने आपना graduation complete कर लिया है फिर आप इस वीडियो को देख रहे हो और अभी आप news reporter बनना चाते हो तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है बस आपको जनरलिजम का diploma course complete करना है जो की सिर्फ एक साल का होता है एक साल का course complete कर लेने के बाद आप news reporter के job के लिए apply कर सकते हो तो दोस्तो जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ उस तरीके से अगर आपने अपना education complete कर लिया तो आपको क्या करना है कि आपको जिस टीवी चैनल के अंदर आपको काम करना है उस टीवी चैनल के साथ आपको internship करनी है इंटर्शिप के अंदर आपको experience मिल जाता है जिसकी जरीए आपको पता चलता है कि काम कैसे किया जाता है और जिससे दोस्तों आप अपने काम के अंदर माहिर होते हो वैसे वैसे आपकी salary भी company बढ़ाती रहती है और अगर आप अपना काम बहुती अच्छी तरीके से कर रहे हो तो channel वले आपकी post बढ़ाते रहते हैं फिर एक time ऐसा आता है कि आपको उस channel का news anchor बना दिया जाता है तो दोस्तों news anchor बनने के लिए आपको ये छोटे छोटे steps जो है उनको follow करना होता है और दीरे दीरे आगे बढ़ना होता है end में आपको news anchor की post मिल जाएगी news anchor के post पर आपके उपर जिम्मेदारी भी आएगी तो चलिए जान लेते हैं कि news reporter बनने के लिए या फिर news anchor बनने के लिए क्या-क्या skills आपके अंदर होनी चाहिए तो दोस्तो news reporter बनने के लिए आपके अंदर skills होनी चाहिए जिसकी आपको news को अच्छी तरीके से बनाना आना चाहिए और उसको अच्छी तरीकी से रिप्रेजेंट भी करना आना चाहिए आपके अंदर बोलने का confidence होना चाहिए आपके अंदर communication skills होनी चाहिए आपके अंदर stage fear होना चाहिए आपको camera के सामने अच्छी तरीकी से बोलना आना चाहिए साथी साथ दूस्तों आपको अच्छी तरीके से रीड भी करते हाना चाहिए क्योंकि एंकर का सबसे ज़धा काम रीड करना होता है उसको उन सब निउस को अच्छी तरीके से पढ़ कर लोगों को रिप्रेजेंट करना होता है इसके साथ साथ दूसरी अच्छी चीज़े भी आपके अंदर होनी चाहिए जो सच्चाई और इमानदारी से अपना काम करता है वही लाइफ के अंदर एक सक्सेस्फुल पर्सन बनता है अधिक जानकरी के लिए आप न्यूज रिपोर्टर किशोर अजवानी की लाइफ स्टोरी या फिर बायोग्राफि पढ़ कर अंदाजा लगा सकते हो कि न्यूज रिपोर्टर बनना कैसा है डिफिकल्ट है या फिर इजी है उम्मिद करता हूँ दोस्तो आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा इस वीडियो को शेर करके लोगों की मदद करो आपका प्यार देने के लिए और इसे वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमरे चैनल को धन्यवाद